हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का My Little Terrace में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आप सभी से रूफटॉप गार्डन शेयर कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये वाला जो फल है, खट्टा फल जो है, देखिए पकने को है, पूरा अच्छे से पक जाएगा, फिर इसका जैम बहुत अच्छा बनता है। तो एक ही प्लांट है, लेकिन काफ़ी सारी इसमें फ्रूटिंग हो रही है। साथ में ये देखिए, ये चंपा का प्लांट छोटा सा एक टब में लगा हुआ है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इसकी। और ये देखिए, इसमें फ्रूटिंग हो रही है, वाइट वाला जो कद्दू है, सफ़ेद कद्दू, और ये सेम का प्लांट है। और ये चौलाई भाजी, इनमें तो सीड्स भी बनने लग गए हैं। इन सीड्स को लगाएंगे तो फिर नया प्लांट्स बन जाएगा। और ये देखिए कितना खूबसूरत कलर है ये बोगन बोगनविला का, और साथ में ये सफ़ेद कलर भी है। दोनों एक ही प्लांटर में लगा हुआ है और अच्छे से चल रहे हैं। उसके साथ कुछ ऐसे वेजिटेबल प्लांट्स है, ये देखिए फूल गोभी, पत्ता गोभी। तो एक फ्रेंड ने कहा था जिन जिसकी पत्ते लंबी होती है, इसके देखिए गोल सी है तो पत्ता गोभी और ये फूल गोभी। तो थैंक यू फ्रेंड आपके बताने के लिए। और साथ में देखिए मूली, छोटे छोटे मूली के बीज लगाए, दो दिन ही हुए हैं। ये देखिए इधर भी लगा है। तो अभी सीज़न है फ्रेंड, बिल्कुल मूली, बैंगन, हरा प्याज सब लगा सकते हैं, लहसुन। और ये देखिए मलाबार स्पिनिच या पोई पोई की भाजी, उसका एक ही प्लांट है, तो काफ़ी सारे इनमें ब्रांचेस आ रही है। एक ही प्लांट में देखिए काफ़ी हेल्दी है और इनमें अच्छी खासी ब्रांचेस आ रही है और काफ़ी हेल्दी प्लांट है। तो इसको तो बहुत धूप बहुत पसंद है। अभी इनमें सीड्स बनने लगे धीरे धीरे। ये देखिए छोटे छोटे बीज भी बन रहे हैं और बीज को लगाएंगे तो नया प्लांट तो बनेगा ही। गर्मियों में ही ये प्लांट बहुत अच्छा ग्रोथ करता है। तो अभी तो सर्दी है, लेकिन ये प्लांट देखिए कितना हेल्दी है। तो इनको अच्छी खासी धूप चाहिए मलाबार स्पिनिच को, तो अच्छी इनमें बढ़त होगी, सर्दियों में भी अच्छी बढ़त होगी और कुछ ही दिनों में पूरा सीड्स भर जाएगा। और इसकी पत्तियों को बहुत अच्छा, मतलब पत्तियों की सब्ज़ी बनती है और बहुत ही हेल्दी प्लांट है ये। बिल्कुल जो स्पिनिच है, जो पालक की भाजी है, वैसे ही पोषक तत्वों से भरपूर है ये मलाबार स्पिनिच भी। तो इस प्लांट को ज़रूर ग्रो करें। साथ में चीकू का प्लांट, और ये देखिए गुलदाउदी लास्ट ईयर का ही है। और इधर कुछ प्लांट्स हैं, ये अमरूद के प्लांट में अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। और ये बेर का प्लांट है और ये भी एक प्लांट है गुलदाउदी का। तो हमने इस बार ज़्यादा कटिंग नहीं लगाए, कुछ ही कटिंग लगाए जो हमारे टेरिस में है। और ये देखिए बैंगन हम छत पे नहीं आ पाए थे करीबन एक हफ्ते से ज़्यादा, तो देखिए पूरे पक गए हैं। तो इनको निकालना पड़ेगा, निकाल के थोड़ा चीरा लगा के सुखा देंगे तो ये बीज फिर नेक्स्ट लगा सकते हैं इस बीजों को।
और ये देखिए अच्छी खासी फ्रूटिंग हो रही है गुआवा में। काफ़ी सारे फल लगे हुए हैं और साथ में इनमें फ्लावरिंग भी होती रहती है। और अभी शाम हो रही है तो अच्छा लग रहा है यहाँ पे आओ तो शाम को, सुबह बहुत अच्छा लगता है इस तरह से प्लांट्स देखते हैं तो। और ये प्लांट तो अच्छा लगता ही है। उसके साथ देखिए फ्रेंड, ये चिली का प्लांट है, इसमें काफ़ी सारी मिर्ची आ रही है। और जब भी इनमें फ्लावरिंग शुरू हो जाता है तो पानी का थोड़ा ध्यान रखें, ज़्यादा पानी ना दे और मिर्ची के प्लांट में बहुत अच्छी धूप चाहिए। और ये ऐश गार्ड या सफ़ेद कद्दू और ये देखिए अदरक का प्लांट। इधर भी देखिए फ्रेंड, कितना बड़ा बड़ा साइज़ का है ये बैंगन, लेकिन हम तोड़ नहीं पाए तो ये भी पक गया। देखिए थोड़ा सा फट भी गया है क्योंकि पूरा अच्छे से पक गया। इन सबको हार्वेस्ट करके तोड़ के सुखा के रखना है। ये तुलसी जी जो काफ़ी घनी और अच्छी ग्रोथ कर रही है। और इधर भी देखिए हमने मूली के कुछ बीज लगाए हैं। ये देखिए इधर भी बैंगन की अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। उसके साथ देखिए ये कॉक्सकॉम का प्लांट, इसका देखिए कितना खूबसूरत फूल खिला है। ये हाइब्रिड वैरायटी का है, ये अपने आप ही उगा है, पिछले साल था हमारे पास तो उगा है। तो बहुत अच्छी इनमें फ्लावरिंग हो रही है, जितना पुराना होता है उतने फूल बड़े होते जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।